Hey guys, welcome back to the new video. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे होंडा की एक All New Upcomingbike के बारे में, जो कि रहती है होंडा की CBF 190 TR। Indian two wheeler market में इस बाइक को होंडा 2024 के मिड में लॉन्च करने वाला है। मैं आपको बता दूं, ये बाइक इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी टाइम से होंडा की तरफ से अवेलेबल है। ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रही है। बाइक के looks, design, style, output figures काफ़ी अच्छे हैं। Honda lover CBF 190 TR का काफ़ी टाइम से इंडियन टू व्हीलर मार्केट में वेट कर रहे हैं, जिसके looks, design, style, overall retro design पर यह बाइक आती है, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। और ये एक कॉम्पैक्ट टाइप की बाइक है, लाइक होंडा की CBF 190 TR। आज की इस वीडियो के अंदर मैं इस बाइक से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूं। तो अगर आप होंडा की CBF 190 TR का वेट कर रहे थे, इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। एंड अगर आप 200 सीसी की एक best newly design retro segment की बाइक को बाय करने का सोच रहे हैं, तब भी आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं बाइक की परफॉर्मेंस के बारे में। ओवरऑल बाइक में आपको क्या पावर देखने को मिलेगी, कितनी सीसी का इंजन है इसमें। इसमें आपको 184.4 सीसी का लाइक होंडा हॉर्नेट वर्जन 2.0 वाला इंजन देखने को मिलेगा, एयर कूल फ्यूल इंजेक्शन, जो कि मैक्सिमम पावर ऑफर करेगा 17.2 PS की। यहाँ पर आपको 16 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। कंपनी की तरफ से बाइक में आपको 5 स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन भी देखने को मिल सकते हैं और 6 स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन भी देखने को मिल सकते हैं। ओके, मैं आपको बता दूं, बाइक के अंदर फ्रंट में आपको no doubt upside down front forks देखने को मिलेंगे, जो कि आप फोटो और वीडियो में देख सकते हैं। इंटरनेशनल मार्केट वाली लाइक CBF 190 TR में अवेलेबल किए गए हैं। एंड बाइक के रियर पार्ट में 7 स्टेप एडजस्टेबल मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। नो डाउट बाइक के अंदर सस्पेंशन काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। एंड दोस्तों मैं आपको बता दूं, फ्रंट में आपको पेटल डिस्क ब्रेक देखने को मिलेंगे एंड रियर पार्ट में भी आपको पेटल डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी, सिंगल प्लेट। एंड यहाँ पर सिंगल चैनल ABS का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। एंड अगर इस बाइक की कंपनी की तरफ से दो वेरिएंट आते हैं तो डुअल चैनल ABS और सिंगल चैनल ABS के अलग अलग वेरिएंट आएंगे। बाइक में आपको निसिन कैलिपर देखने को मिलेंगे। टायर सेक्शन के बारे में बात करें तो काफ़ी अच्छे बाइक टायर देखने को मिलेंगे बाइक में। फ्रंट टायर आपको देखने को मिलेगा 110 बाई 70 mm का एंड रियर टायर देखने को मिलेगा 140 बाई 70 mm का। इस बाइक में आपको ब्लॉक पैटर्न टाइप के टायर देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी चौड़े हैं, तो आप इजीली ऑफ रोडिंग भी कर सकते हैं, because आपको काफ़ी ब्लॉक पैटर्न टाइप के चौड़े टायर दिए गए हैं फ्रंट और रियर दोनों ही, जो कि मैंने आपको सेक्शंस भी बता दिए हैं। बाइक के अंदर आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल रेट्रो टाइप का देखने को मिलेगा, राउंड शेप का, जिसमें आपको बाइक से रिलेटेड सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर देखने को मिल जाएंगे। साथ ही यूएसबी चार्जिंग पोर्ट के साथ मोबाइल फ़ोन कनेक्टिविटी वाले एडवांस फीचर भी ऑफर किए जाएंगे। बाइक में आपको 10.5 लीटर के फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों ये बाइक बड़े आराम से आपको 45 टू 50 kmpl के अराउंड माइलेज ऑफर कर देगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं, बाइक में आपको काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप का काफ़ी बल्कि एग्जॉस्ट सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि आप फोटो में और वीडियो में देख पा रहे होगे। एंड इस बाइक में आपको ऑल मेटल देखने को मिलेगा, कहीं भी आपको प्लास्टिक या फिर फाइबर नहीं देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से नो डाउट बाइक की बिल्ड क्वालिटी एकदम एडवांस रहने वाली है। बाइक के अंदर आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिलेगी इंस्ट्रूमेंट कंसोल पे। एंड दोस्तों एलईडी हेडलाइट के सेटअप है, फ्रंट में आपको जो राउंड शेप में एलईडी हेडलाइट दी गई है उस पर भी आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिलेगी। एंड मैं आपको बता दूं, बाइक के अंदर इलेक्ट्रिकल फीचर्स भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, टायर सेक्शंस भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, ब्रेक भी काफ़ी अच्छे हैं, सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से बाइक काफ़ी अच्छी है। बात करें बाइक की लाइटिंग सेटअप के बारे में, बाइक में आपको ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप देखने को मिलेगा।
फ्रंट में आपको ड्यूअल प्रोजेक्टर हेडलाइट दी गई है राउंड शेप में, जो कि आप देख सकते हैं। एंड दोस्तों राउंड शेप में ही बाइक के अंदर आपको एलईडी डीआरएल्स देखने को मिलते हैं, जो कि डे टाइम रनिंग है। काफ़ी शार्प फिनिशिंग के साथ बाइक में आपको काफ़ी स्लीक इंडिकेटर दिए गए हैं एलईडी। एंड दोस्तों टेल लाइट भी काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप की आपको एलईडी ऑफर की गई है। बाइक कॉम्पैक्ट है, बट दोस्तों इस बाइक की जो सीट है थोड़ी सी कॉम्पैक्ट है, लेकिन M T fifteen V two जो है उससे इस बाइक की सीट काफ़ी कंफर्ट है। और मैं आपको बता दूं आउटपुट फिगर्स आप देख ही सकते हैं। बाइक के अंदर आपको लाइक काफ़ी सारे कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। बाइक का जो फ्यूल टैंक है उस पर आपको डुअल कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, जो कि आप देख सकते हैं डुअल कलर टोन दी गई है बाइक में। कंपनी की तरफ से इस बाइक में आपको रियर व्यू मिरर्स भी राउंड शेप में ही देखने को मिलते हैं, प्री इंस्टॉल्ड। ओके, तो दोस्तों बाइक के अंदर मैंने आपको सारे फीचर्स बता दिए हैं, कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और इस बाइक के प्राइस आपको एक लाख साठ हज़ार के अराउंड एक्स शोरूम देखने को मिलेंगे। बाइक के output figures, looks, design style मैं आपको बता दूं पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। नो डाउट होंडा की तरफ से ये bike Indian two wheeler market में आते ही एक अलग ही प्लेटफॉर्म सेट कर देगी। आपको पता है कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में रेट्रो सेगमेंट की बाइक्स काफ़ी ज़्यादा क्रेज में हैं और काफ़ी अच्छी सेल अचीव कर रही हैं, लोग इनको बाय कर रहे हैं। ओके, तो आप इस बाइक का वेट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन के बटन को प्रेस करके इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। मिलते हैं आपसे अगले और एक ऐसी न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.